हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है meri apni rosi चैनल पर। आज मैं आपके लिए मिर्च वडा बना के दिखाऊंगी। एक कटोरी बेसन लिया है, उसमें ये अजवाइन है एक चम्मच, जिसको मैंने मसल के इसमें डाल दिया है। फिर एक चुटकी ही हींग है, वो भी इसमें डालना बहुत ज़रूरी है। फिर हम इसमें आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, इसमें फिर नमक डाल देंगे आधी चम्मच, और आधी चम्मच ही हम इसमें मिर्च डालेंगे। इन मिर्च पाउडर है। इन चीज़ों को हम मिला लेंगे। इसको ऐसे अच्छी तरह से मिला लेना है इसको पहले। फिर एक कटोरी बेसन लिया था तो एक ही कटोरी पानी लिया हमने फ़िलहाल। कितना लगना है वो देखते हैं। ये देखिए, इसमें हम इसका जो बैटर बन के तैयार होएगा वो ना तो ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए और ना ही ज़्यादा पतला होना चाहिए, एकदम फाइन बैटर इसका बन के तैयार होना है। वो दिखाते हैं कितना पानी इसमें लगना ज़रूरी है। इससे नहीं होएगा चम्मच से, हम इसे इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। देखो इसको, इसकी सारी गुठलियाँ हैं वो हम मिक्स कर लेंगे, एकदम फोड़ लेंगे इनको। ये देखिए इस तरह का ये हमारा घोल बन के तैयार हो चुका है और पानी इतना लगा है, ये अभी टाइट है। इसको और थोड़ा सा पानी डाल के इसका और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरह ये इतना घुमा घुमा के इसको सारी गुठलियाँ फोड़ लेंगे। ये देखिए ये एकदम अब ये देखिए इस तरह का हमारा ये घोल बन के तैयार हो जाना चाहिए, ना ये ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा टाइट, और पानी हमारा इतना बच चुका है। इसको रखते हैं ढक के साइड में। फिर हम गैस चला के एक जीरा, एक चम्मच जीरा है, और एक चम्मच ये सौंफ डाल दिया, उसमें साबुत धनिया भी डाल दिया है और एक तेज़ पत्ता है। इसको एक मिनट के लिए हम थोड़ा भून लेंगे और मिक्सी में डाल के पीस लेंगे। फिर इसी में हमने चार पांच हरी मिर्च है, लहसुन अदरक का को भी पीस लिया है। फिर ये आलू उबाल रखे थे उनको भी हम इस तरह हाथों से ही फोड़ लेंगे, कोई घिया कस में इनको कसना नहीं है। और ये फिर मिर्च है, इनको धो लिया है और इस तरह कट लगा के इसका जो अंदर के ये बीज है ये इस तरह साफ कर लेनी है चक्कू से। ये इतनी अच्छी आसानी से साफ हो जाती है अंदर। इनको सभी को मैं साफ करके दिखाती हूँ। ये देखिए सभी को मैंने कर लिया है। फिर नमक लेके इनको इस तरह उंगली से इस तरह सभी मिर्चों में अंदर से ये लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह। इससे क्या होगा कि हमारे अंदर जो मिर्च खाएंगे हम, वो मिर्च भी अंदर से भी ऐसी नमक वाली लगनी चाहिए।
और फिर इसको तेल लगा के डाल के सूखा धनिया जो ये सारा मिक्स किया था हमने सूखा पाउडर, उसको डाल के हरी मिर्च और लहसुन अदरक का भी पेस्ट डाल दिया। फिर इसमें एक चम्मच हमने नमक, थोड़ी सी हींग और तो थोड़ा सा ये लाल मिर्च पाउडर भी डाल दिया, हल्दी भी डाल दिया। और इसको फिर हम सूखा ही भून लेंगे और फिर ये आलू भी इसी में डाल देंगे। इन पूरे आलूओं को डाल के हम इसमें मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरह इन आलूओं को ज़्यादा चूरा भी नहीं बनाना, इनका एकदम खड़े खड़े भी आलू रहने चाहिए ये, और ये अच्छी तरह से मैश भी होना चाहिए इनके अंदर मसाला सारा। एक प्याज डाल दी, थोड़ा सा धनिया डाल दिया। ये देखिए कितनी अच्छी हमारी आलू की फिलिंग बन के तैयार हो चुकी है ये। और आधा इसमें नींबू डालना है, आप एक खा सकते हो नींबू डाल के तो एक डाल लो, लेकिन आधा भी ठीक है। इस तरह कितनी अच्छी तरह से ये हमारी बन के तैयार हो चुका है। सारे मसाले इसमें आपस में मिल चुके हैं। ये देखिए फिर मिर्ची उठाई एक और ऐसे आलूओं को इस तरह लंबा लंबा करके, ये देखिए जितना मिर्च का साइज है हमारा, और इसके अंदर ऐसे रख देंगे और इसको ऐसे दबा देंगे। ये देखिए इसको बंद कर देंगे अच्छी तरह से सभी को हम इस तरह करके ने। फिर इसके ऊपर भी हमने थोड़ा सा आलू की भुजिया इस तरह लगाई है, चेप दी है। ये देखिए बहुत मुश्किल से होता है ये, लेकिन हो जाता है ये आराम से। इसको ऐसे लगाया और हाथों से दाब दिया ऐसे। ये देखिए ऐसे इसको दाब देंगे और घुमाते रहेंगे, चिपक जाएगा अच्छे से। हम इनको कर लेते हैं। और ये देखिए इस तरह आपसे नहीं हो रहा तो ऐसे भी कर सकते हो आप हाथों से ऐसे ऐसे। ये देखिए फिर ये हमारा इधर बेसन भी का घोल भी कितना अच्छी तरह से बन गया है। और इसमें हम डीप करेंगे ये ये देखिए इसमें अच्छी तरह से चम्मच से इसको ऊपर से भी डाल देंगे और इसको ऐसे घुमाओगे उसके अंदर तो ये हमारे जो आलू की भुजिया हमने चिपका रखी है ये उसी में उतर जाएगी। आप चम्मच से इसके ऊपर से डाल देना। ये देखिए तेल हमारा गर्म हो चुका है और हम दोनों मिर्चों को इसमें डाल देंगे। ये इतनी अच्छी मिर्च वड़ा बन के तैयार होएगी, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होएगी ये। तेल को हम इसके ऊपर भी ऐसे छिड़क देंगे। अगर आपको मेरे बनाने के का तरीका अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। ये देखिए मिर्चों को हम थोड़ा सा घुमा लेंगे इस तरह और इसको हम थोड़ा पलट भी देंगे। ऐसे इनको थोड़ा ऊपर नीचे से ऐसे घुमा घुमा के चारों तरफ से इनको सेक लेना है, अच्छी तरह से भून लेना है।
ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से ये बन के तैयार हो गए हैं। और खाने में तो दोस्तों ये इतने टेस्टी बन के तैयार होते हैं, बहुत ही अच्छे बन के। इसके ऊपर भी तेल हम इस तरह छिड़क लेंगे। ये देखिए, इनको अब हम निकाल लेंगे। ये हमारे मिर्च वड़ा बन के तैयार हो चुके हैं। ये देखिए कितना अच्छा इनका ऐसा कलर होना चाहिए। ये देखिए, फिर हम जो हमने और भी थे हमारे पास वो भी हम इसमें डाल के बना के दिखाएंगे। ये भी बना देंगे हम। इसको ऐसे उलटते पलटते रहे। और ये देखिए हमारे मिर्च वडा बन के कितने तैयार, कितने अच्छे तरीके से बनाए हैं। और ये देख अंदर से देखो इनको कितने अच्छे तरीके से बन चुके हैं। आप इनको चटनी के साथ, चाय के साथ, किसी की चीज़ के साथ खा सकते हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप खा के भी बता सकते हो कैसे लगेंगे ये बना के। ये देखिए।